हेलो दोस्तों, आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है, अभिनंदन। मैं अजय जखराना पिछले दो तीन दिन से शिक्षण अभिरुचि परीक्षण जो आपका टॉपिक आता है एसटीसी और ख़ासतौर पीटीटी के लिए, उसमें हम बातचीत कर रहे हैं, जिसमें अपना एक टॉपिक हो चुका है अब तक, सामाजिक परिपक्वता। सामाजिक परिपक्वता ये टॉपिक पर अपनी बातचीत हो चुकी है। दूसरे टॉपिक नेतृत्व के ऊपर अपनी बातचीत हो चुकी है। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाला है वो है कम्युनिकेशन यानी संप्रेषण या संचार। तो चलते हैं टॉपिक के ऊपर और उसी पे बात करते हैं। आपकी माइंड में आया होगा कि आखिर संप्रेषण क्या है, तो चलो अपन इस पे थोड़ी सी बात करते हैं अपने तरीके से। हर व्यक्ति की कुछ फीलिंग्स होती हैं, कुछ विचार होते हैं, कुछ भावनाएं होती हैं, कुछ मत होते हैं, और वह अपनी विचारों को या अपने दृष्टिकोण को या अपने भावों को दूसरे तक पहुंचाता है, और इसी प्रकार दूसरा व्यक्ति पहले वाले के पास अपने विचार पहुंचाता है। तो हम ये कह सकते हैं ये भावनाओं का, विचारों का, मतों का आपस में जो आदान प्रदान होता है, आपस में जो अदला बदली होती है, इसे ही हम इंग्लिश में कम्युनिकेशन कहते हैं, हिंदी में इसे संचार कहते हैं या संप्रेषण कहते हैं। संप्रेषण की तरह आपके हो सकता है कि आपके लिए उसमें इसे संचार भी बोल सकते हो। इंग्लिश शब्द इनके लिए एक ही है कम्युनिकेशन। अब आते हैं कि जैसे आपको ये क्या होगा, आपके दिमाग में आया होगा, मैंने कहा कि एक व्यक्ति अपने विचारों को दूसरे तक भेजता है। तो जब भी हम पक्ष की बात करेंगे तो कम कम्युनिकेशन के कम से कम दो पक्ष तो होंगे। जब भी कम्युनिकेशन हमेशा दो के बीच होगा, दो से अधिक भी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम दो पक्ष तो होंगे। तो यहां चल के देखिए, जैसे मान लीजिए ए व्यक्ति है, ये बी व्यक्ति है। अब ए व्यक्ति अपनी इच्छाओं को जो सो या अपने विचारों को या अपने भावों को बी तक भेजना चाहता है। अब यहां इसके पास अपने विचारों को भेज रहा है तो क्या करेगा? तो या तो वो इसे रिटर्न फॉर्म में भेजेगा या इसे वर्बल फॉर्म में भेजेगा। कहने का मतलब है या तो वो बोलेगा और ये सुनेगा, या फिर वो मान लीजिए लिखकर भेजेगा, लिखे हुए कोई पढ़ेगा।
या हो सकता है कि लिखा भी ना जाए और बोला भी नहीं जाए, तब भी कम्युनिकेशन होता है। कई बार हम अपने विचारों को अपनी भाव भंगिमाओं से दूसरे तक पहुंचा देते हैं। जैसे कई बार टीचर क्लास में शोर मच रहा है, बच्चे शोर मचा रहे हैं और टीचर अपने उस बच्चे तक अपने विचार भेजना चाहता है कि तू शोर मत मचा, तो उसकी तरफ देखता है और देखने से ही बच्चा समझ जाता है कि सर ये कहना कह रहे हैं कि मुझे चुप होना है। तो अपनी विचारों को, अपने भावों को वहां तक भेज दिया। तो इशारों के द्वारा भी हम, संकेत के द्वारा भी हम, प्रतीकों के द्वारा भी हम अपने विचारों को दूसरे तक भेज देते हैं। तो कम्युनिकेशन का हिस्सा है ये भी। तो कम्युनिकेशन रिटर्न फॉर्म में भी हो सकता है, कम्युनिकेशन आपके वर्बल फॉर्म में भी हो सकता है और कम्युनिकेशन सिंबल में भी हो सकता है, यानी प्रतीक में भी हो सकता है। तो अब यहां आपको ये चीज मोटा मोटा समझ में आया होगा जहां तक मैं समझ रहा हूं। तो आपके लिए अब आगे बढ़ते हैं कि कम्युनिकेशन का इसका अर्थ ही देखते हैं, तो आपको मेरे हिसाब से समझ में आएगा। कम्युनिकेशन दो व्यक्तियों के बीच होने वाले विचारों के आदान प्रदान को ही हम क्या कहेंगे, कम्युनिकेशन कहेंगे, संप्रेषण कहेंगे। अब इसमें है क्या, तो अब लेते हैं ये संप्रेषण की जो प्रक्रिया है वो कैसे चलती है। इन्हें हम संप्रेषण या कम्युनिकेशन के एलिमेंट्स, तत्व भी कह सकते हैं, हम इसे तत्व भी कह सकते हैं, या इन्हें हम कम्युनिकेशन के पक्ष भी कह सकते हैं, यानी संप्रेषण के पक्ष या संप्रेषण के तत्व। तो इसमें जो महत्वपूर्ण चीज है, सबसे महत्वपूर्ण है प्रेषक। प्रेषक को आपने यहां पीछे अच्छे से नहीं समझा, मैं वापस आपको समझा। जो विचारों को भेजता है तो इसे हम कहेंगे विचारों को या संदेश को भेजने वाला, भेजने वाला। और जो सूचना को भेजेगा, इंफॉर्मेशन के भेजेगा, उसको हम बताते हैं प्रेषक। तो यहां ए क्या है, प्रेषक की भूमिका में भेजने वाला है, और जो इन विचारों को ग्रहण कर रहा है वो है संदेश प्राप्त करता, संदेश प्राप्त करने वाला, प्राप्त करता। और संदेश प्राप्त कर का क्या कहेंगे हम, ग्राही। तो आपको एक समझ में आ गया, कम्युनिकेशन के लिए एक तो प्रेषक अवश्य होता है, संदेश भेजने वाला, और एक संदेश को ग्रहण करने वाला अवश्य होता है। जो संदेश रिसीव करता है इसे रिसीवर यानी ग्रहण करने वाला, और इसे हम कहेंगे डिलीवर, यानी कि डिलीवर कर रहा है, अपनी बातों को दूसरे तक भेज रहा है। तो आगे बढ़ते हैं साथियों, तो यहाँ एलिमेंट्स में जो ये अपने प्रेषक की डिलीवर की भूमिका में है संदेश को, तो यहां से कम्युनिकेशन स्टार्ट होगा, ध्यान रखना।
अब इस व्यक्ति ये क्या भेजेगा, किसी न किसी इंफॉर्मेशन को, कोई ना कोई संदेश होगा, कोई ना कोई सूचना होगी, वो सूचना को भेजेगा। अब सूचना भेजने के लिए किसी न किसी टूल यानी माध्यम की जरूरत पड़ती है। जैसे अभी मैं अपनी इंफॉर्मेशन, अपनी सूचनाएं आपको डिलीवर कर रहा हूं, तो मैं इस्तेमाल किसका कर रहा हूं, मैं इस्तेमाल कर रहा हूं यूट्यूब का। तो यूट्यूब यहां पर क्या हो गया है, यहां पर यूट्यूब मेरा माध्यम हो गया है। इसके माध्यम से मैं ग्राही अर्थात जो रिसीवर है, जो इस क्लास को देख रहा है वो रिसीवर है, लेकिन वो किसके माध्यम से देख रहा है, यूट्यूब के माध्यम से। तो यूट्यूब यहां माध्यम हो गया है। और फिर जैसे ही जिसके पास संदेश मैंने भेजा है, जो मैं पढ़ा रहा हूं, अगर उस बच्चे को ये समझ में आ रहा है तो अपने कमेंट लिखेगा कि सर आपकी क्लास बहुत अच्छी है। तो ये क्या हो गया, फीडबैक हो गया, प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक, फीडबैक हो गया। जैसे कि क्लास में टीचर पढ़ाता है तो वो अपना कंटेंट को, नॉलेज को, नॉलेज यहाँ कंटेंट या नॉलेज क्या हो जाएगी, इंफॉर्मेशन हो जाएगी। जो जो भी चीज पढ़ा रहा है वो अपने आप में क्या है, इंफॉर्मेशन है। उस इंफॉर्मेशन वो किसी न किसी में हो सकता है क्लास के रूम के अंदर टीचर क्या करेगा, सीधा संवाद करेगा, तो ब्लैक बोर्ड वगैरह होंगे वो भी क्या हो जाएंगे, माध्यम बन जाएंगे। उस माध्यम से बच्चे के पास जैसे वो नॉलेज सुनता है, सुनकर उसको ग्रहण करता है, तो अर्थात उसके पास वो नॉलेज चला गया है। फिर टीचर पूछता है, कोई क्वेश्चन पूछता है, बच्चा उसका रेस्पॉन्स सही देता है, अर्थात ये फीडबैक आ गया कि बच्चे को ये समझ में आ गया है, जो मैं पढ़ाना चाह रहा था वो अच्छे से समझ में आ गया। तो इस प्रकार से साथियों ये एक सर्किल में चलती है। इसे कहा जाता है संप्रेषण की प्रक्रिया, या इसे कह दिया जाता है साथियों संप्रेषण, संप्रेषण चक्र, सर्किल, संप्रेषण चक्र। तो संप्रेषण चक्र का जो पहला एलिमेंट्स होगा वो डिलीवर होगा, अर्थात हम कह सकते हैं प्रेषक होगा, और अंतिम जो होगा वो ध्यान रखना ग्राही के बाद में फीडबैक होगा, प्रतिपुष्टि होगा। यानी जिसके पास हमने संदेश भेजा है उसने संदेश किस रूप में ग्रहण किया है, क्या वो संदेश को समझ पाया है या नहीं समझ पाया है। तो आपसे जो प्रश्न पूछा जाएगा इसमें कैसे पूछा जाएगा, हो सकता है आप में से पूछ लिया जाए कि संप्रेषण प्रक्रिया या संप्रेषण का तत्व नहीं है, ऑप्शन दे दिया प्रेषक, सूचना, एक दे दिया माध्यम, और एक मान लीजिए कोई और दे दिया। तो ये न, इनको आपको ये याद रखना है, इनके अतिरिक्त कोई शब्द होगा वो संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं होगा। और ध्यान रखना इसमें सबसे महत्वपूर्ण कहां है, अगर आज कम्युनिकेशन की शुरुआत कौन करेगा, प्रेषक करेगा। कम्युनिकेशन कहां खत्म होगा, प्रतिपुष्टि पे खत्म होगा। आगे बढ़ते हैं, अब आता है संप्रेषण की विशेषताएं। संप्रेषण की विशेषताएं तो देखिए साथियों, संप्रेषण में पहले ही कहा था संप्रेषण कम से कम दो व्यक्तियों के बीच में होगा। मैंने अपने पिछले में ए और बी बताया था, इन दोनों के बीच में विचारों का क्या होगा, आदान और प्रदान होगा। तो संप्रेषण क्या होता है, द्विध्रुवीय होता है, एक ध्रुवीय नहीं होता, ध्यान रखना। संप्रेषण क्या होता है, द्विध्रुवीय। तो दो हो गया, एक पोलर तो ये हो गया और एक पोलर ये हो गया, तो इस प्रकार से दो पोलर होंगे, इसमें दो ध्रुव होंगे। इसी प्रकार कम्युनिकेशन हमेशा उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, हमेशा उद्देश्यपूर्ण, निरुद्देश्य नहीं है। अपन कोई भी बात कह रहे हैं, दूसरे तक भेज रहे हैं, उसका कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव, कोई ना कोई उद्देश्य होता है। ध्यान रखना, बार बार कह रहा हूं साथियों कि संप्रेषण निरुद्देश्य प्रक्रिया नहीं है, इसका कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है। तो ये उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया होती है, द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। अगर पूछा जाए कि कम्युनिकेशन, संप्रेषण कला है या विज्ञान है, तो आपसे आएगा कम्युनिकेशन है यानी संप्रेषण है, और एक होगा कला, एक ऑप्शन होगा विज्ञान, एक होगा कला एवं विज्ञान दोनों। तो इसका सही आंसर आएगा कला एवं विज्ञान दोनों। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं, ये एक सामाजिक प्रक्रिया है। सामाजिक प्रक्रिया से तात्पर्य क्या होता है साथियों कि जब हम किसी दूसरे से बात करते हैं तो वो सोशल हो जाती है, और यहां पर भी व्यक्ति अकेला बात नहीं कर रहा है, अपने विचारों को किसी दूसरे तक भेज रहा है। तो जब दो व्यक्तियों के बीच में संबंध स्थापित हो जाता है वो सोशल कहलाती है, सामाजिक। तो संप्रेषण एक सामाजिक प्रक्रिया है। इसी प्रकार से देखते हैं यहां ये अर्जित है, ये बहुत अच्छा है देखना साथियों, इससे लर्निंग जुड़ेगा। जो हम बातचीत कर रहे हैं, क्या जन्म से ही हमें बातचीत करने का तरीका मालूम है? तो कम्युनिकेशन जो संचार है, संप्रेषण जो है, वो जन्मजात नहीं होता है। जन्म लेने के बाद में व्यक्ति बात करना सीखता है, और वो भी अनुकरण के द्वारा। जैसे छोटा बच्चा है, जन्म लेगा, शुरू में अपने माता पिता को बात करते हुए देखेगा, बहन भाई को बात करते हुए देखेगा, अड़ोसी पड़ोसी को बात करते हुए देखेगा। तो जैसा उसके घर में, यानी मारवाड़ी घर में बच्चा पैदा हुआ है, तो बच्चा जैसे ही उसके बोलने की क्षमता उत्पन्न होगी एक डेढ़ साल बाद में, तो मारवाड़ी शब्द बोलेगा। अगर वो अहिरवाटी क्षेत्र का है तो अहिरवाटी बोलेगा। और मान लीजिए वो फॉरेनर बच्चा इंग्लिश जहां बोली जाती है तो बच्चा इंग्लिश बोलेगा।
कहने का मतलब कि वो सीखता है किससे? एनवायरमेंट से। और कैसे? अनुकरण के द्वारा। अनुकरण होता है दूसरे को देखकर वैसा ही करना, उसको कहते हैं अनुकरण। तो यहां ये कहें जब कम्युनिकेशन एक प्रकार अनुकरण का परिणाम है, अनुकरण का परिणाम। और अनुकरण के द्वारा जो हम अर्जित करते हैं वो क्या है? अधिगम है। तो हम ये कह सकते हैं कि कम्युनिकेशन के लिए क्या जरूरी है? अधिगम जरूरी है। सीख कर हम उसे क्या करते हैं? ग्रहण करते हैं। तो इस प्रकार से जो संप्रेषण है ये अर्जित होता है, ये जन्मजात नहीं होता है, अर्जित होता है, जन्मजात नहीं होता है, जन्मजात नहीं होता है। और जब जन्मजात नहीं होता, अर्जित होता है, तो वो किसका परिणाम है? वो परिणाम है अनुकरण का, अनुकरण का, अनुकरण का परिणाम है। और अनुकरण का परिणाम है तो हम यूं भी कह सकते हैं ये कि हम संप्रेषण को यानी संचार को क्या करते हैं? संचार करना सीखते हैं। क्या करते हैं? संचार करना सीखते हैं। उम्मीद करता हूं आपको विशेषताएं बहुत अच्छी समझ आ गई। पुनः एक बार, कम्युनिकेशन यानी संप्रेषण द्विधुरी प्रक्रिया होती है, ये उद्देश्यपूर्ण होता है, उद्देश्यपूर्ण होता है। इसी प्रकार ये कला एवं विज्ञान होता है, ये एक सामाजिक प्रक्रिया है, अर्थात व्यक्तिगत प्रक्रिया नहीं है, इसी यह एक अर्जित होता है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, एक अच्छा संप्रेषण, प्रभावी संप्रेषण उसे कहा जाता है। आप ये समझे, अच्छा संप्रेषण या प्रभावी संप्रेषण क्या है। मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं और ये बातचीत आप अच्छे से समझ पा रहे हो, तब तो जो मेरी बातचीत करने का उद्देश्य था उस उद्देश्य को मैं प्राप्त कर लूंगा। और अगर मैंने आपसे कम्युनिकेशन किया, आपसे बातचीत की और वो आपको समझ में ही नहीं आई, तो जो मेरा उद्देश्य था वो उद्देश्य पूरा नहीं हो सकता। तो प्रभावी संप्रेषण उसे कहेंगे हम जो जिस उद्देश्य के लिए संप्रेषण की प्रक्रिया शुरू की गई, जो बातचीत शुरू की गई जिस उद्देश्य के लिए, अगर उस उद्देश्य की प्राप्ति हो रही है तो वो संप्रेषण प्रभावी है और अच्छा है। अब इसकी और क्या-क्या गुण हो सकते हैं अच्छे संप्रेषण के? तो देखिए, एक तो वो स्पष्ट होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, अस्पष्ट नहीं होना चाहिए। मान ले जो मैं आपसे बातचीत करना चाह रहा हूं तो जो इंफॉर्मेशन आप तक भेज रहा हूं वो स्पष्ट होनी चाहिए। ऐसा नहीं, अस्पष्ट को क्या है कि आपसे अस्पष्ट बातचीत करूंगा तो वो आपको खुद को ही समझ में नहीं आएगी। जब समझ में नहीं आएगी तो आप क्या फीडबैक दोगे? इसलिए जरूरी क्या है, पहले कम्युनिकेशन स्पष्ट होना चाहिए। स्पष्ट से तात्पर्य क्या होगा साथियों, उसकी भाषा सटीक होनी चाहिए, ऐसी भाषा होनी चाहिए जो जिस भाषा में मैं जानता हूं और जिस भाषा को जिसको संदेश भेजना है उसको भी वो भाषा आनी चाहिए। मान लीजिए मेरे सामने कोई जर्मन व्यक्ति है और मैं हिंदी में कम्युनिकेट कर रहा हूं, अपनी बातचीत हिंदी में रख रहा हूं, तो उस जर्मन भाषी व्यक्ति को वो चीज समझ में नहीं आएगी। तो पहले तो लैंग्वेज की समानता होनी चाहिए। दूसरा क्या होना चाहिए, उसमें जो शब्दावली है वो बिल्कुल आ, उस भाषा की परिष्कृत शब्दावली होनी चाहिए और भाषा स्पष्ट होनी चाहिए, साउंड है जो आवाज है वो भी क्लियर होनी चाहिए। इस प्रकार की बातचीत। और भी चीजें, अगर वो रिटर्न फॉर्म में है तो लिखा हुआ सही सही रूप में चाहिए। मैंने कहा कम्युनिकेशन रिटर्न फॉर्म में भी हो सकता है। तो यहां अगले देते हैं दूसरा, ग्राही की अपेक्षाओं के अनुरूप। आपको मैंने कहा था ग्राही कौन था, जो संदेश को प्राप्त करेगा। तो संदेश प्राप्त करने की कुछ ना कुछ उसकी भी उम्मीद होती है, उसकी भी कुछ ना अपेक्षाएं होती हैं। वो चाहता है कि मेरे से कोई संवाद करे तो इस रूप में करे, वो चाहता है कि मेरे से कोई बातचीत करे तो स्पष्ट रूप में करे, मेरे से बातचीत करे तो मेरी भाषा में करे। तो इस प्रकार से जो रिसीवर है उसकी जो अपेक्षाएं हैं, जो उम्मीद है, उन उम्मीद के अनुरूप अगर संप्रेषण होता है तो तो, तो संप्रेषण प्रभावी होता है, और उसकी अपेक्षा के अनुरूप नहीं होता है तो संप्रेषण निष्प्रभावी होता है। जो हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं वो संपूर्ण होना चाहिए। संपूर्ण से तात्पर्य क्या है, जो संदेश भेज रहे हैं संदेश पूरा होना चाहिए, सूचना इंफॉर्मेशन अधूरी नहीं होनी चाहिए, संदेश पूरा होना चाहिए, तब तो वो अच्छा संप्रेषण कहलाएगा। और हम जब किसी को इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और उसको आधी अधूरी जानकारी दे रहे हैं तो आधी अधूरी जानकारी से वे आधा अधूरा ही समझेगा, पूरी बातचीत को नहीं समझ पाएगा। तो हमें क्या करना है, जो संदेश भेज रहा है उसको ध्यान रखना चाहिए, इंफॉर्मेशन सूचना सही सही भेजनी चाहिए और पूरे रूप में भेजनी चाहिए। फिर क्या है, संतुलित होना चाहिए। देखिए संतुलित से तात्पर्य क्या है, जब हम किसी व्यक्ति को कोई बात क्यों कह रहे हैं, उसका कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव है, कोई ना कोई उद्देश्य है। उस उद्देश्य को ध्यान में रख के हमने क्या किया है, हम कोई संदेश या सूचना बनाते हैं। अब वो संदेश या सूचना अनर्गल बातचीत नहीं होनी चाहिए। जो आपका ऑब्जेक्टिव है उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए जितनी सूचनाओं की जरूरत है उतनी भेजिए, अनावश्यक निरर्थक सूचनाएं भेजने का प्रयास न की जाए। तो क्या है, कम्युनिकेशन क्या होना चाहिए, संतुलित होना चाहिए, तब तो वो अच्छा कम्युनिकेशन कहलाएगा। पांचवा, सहज व बोधगम्य। सहज का अर्थ होता है आप जो इंफॉर्मेशन भेज रहे हो भेज रहे हो वो इतनी कठिन नहीं होनी चाहिए, इतनी क्लिष्ट नहीं होनी चाहिए कि रिसीव जो प्राप्त कर रहा है उसको समझ में ही नहीं आए।
इसलिए जो आप इंफॉर्मेशन, सूचना या संदेश भेज रहे हो वो बिल्कुल इजी रूप में होनी चाहिए, सहज होनी चाहिए, आसानी से उसको वो प्राप्त कर ले, आसानी से उसको समझ जाए, तो सहज होनी चाहिए। बोधगम्य का अर्थ होता है जो समझ में आनी चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि एक अच्छे संप्रेषण के लिए ये कुछ गुण हैं, ये होने चाहिए उसमें, यानी स्पष्ट होना चाहिए, ग्राही की अपेक्षाओं के अनुरूप होना चाहिए, भाई संपूर्ण होना चाहिए, संतुलित होना चाहिए, सहज व बोधगम्य होना चाहिए। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। संप्रेषण के ऑब्जेक्टिव, उद्देश्य, मैं कई बार कह चुका हूं कि हमेशा संप्रेषण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। तो अब आपको समझ में आएगा एक संचार के या संप्रेषण के उद्देश्य कौन कौन से हो सकते हैं। तो मुख्य रूप से अपन यहाँ चार देख रहे हैं, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, इससे फर्क नहीं पड़ेगा, आपको समझ विकसित करनी। अधिगम को अर्थपूर्ण बनाना, भाई हम बातचीत कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, बच्चे को खास तौर से कम्युनिकेशन हम टीचिंग से जोड़ रहे हैं तो टीचिंग कम्युनिकेशन कहाँ काम आएगा, जब शिक्षक और बच्चे आपस में क्या करेंगे, इंटरेक्शन करेंगे, अंतःक्रिया करेंगे। बच्चे के बीच में और टीचर के बीच में एक इंटरेक्शन होता है, किसको लेकर, विषय वस्तु को लेकर, कंटेंट को लेकर उनके बीच में इंटरेक्शन होता है, वार्तालाप होता है, अंतःक्रिया होती है। तो अंतःक्रिया का भी उद्देश्य क्यों क्यों किया जाता है, टीचर और स्टूडेंट्स अंतःक्रिया क्यों करते हैं, इंटरेक्शन क्यों करते हैं, कि टीचर बच्चे को कुछ सिखाना चाहता है, लर्निंग करवाना चाहता है। जब उसकी लर्निंग की प्रक्रिया है तो जो बच्चा सीख रहा है कम्युनिकेशन के द्वारा, जो बच्चा सीख रहा है, तो अगर अच्छा कम्युनिकेशन होगा तो वो बालक उस चीज को रटेगा नहीं, उसका मीनिंगफुल होगा। वो लर्निंग कैसी होगी, मीनिंगफुल। तो कम्युनिकेशन क्या करता है, लर्निंग को मीनिंगफुल बनाता है, अर्थपूर्ण बनाता है, समझपूर्ण बनाता है, अधिगम को समझपूर्ण बनाता है ये कम्युनिकेशन। एक तो ये उद्देश्य है कम्युनिकेशन का। दूसरा, अभिप्रेरित करना। अब बच्चे को हमें लर्निंग करवानी है, बच्चे को कुछ सिखाना है, तो हम बच्चे को क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं। हम बच्चे को मोटिवेट करते हैं ताकि वो सीख जाए, क्योंकि लर्निंग के लिए क्या जरूरी है, मोटिवेशन। अगर किसी बच्चे को हम जबरदस्ती क्लासरूम में बैठा देंगे तो वो सीख नहीं पाएगा, क्योंकि वो सीखने के लिए तैयार ही नहीं हुआ है। मोटिवेशन क्या करता है, उसको उस काम के लिए तैयार करता है। तो देखिए मोटिवे मोटिवेट करना, कम्युनिकेशन के द्वारा हम बच्चे को क्या करते हैं, मोटिवेट भी करते हैं, और मोटिवेट करते हैं तो फिर बच्चा उस चीज को सीख जाता है। तो अभिप्रेरित करने के लिए भी संप्रेषण का एक उद्देश्य होता है।
पारस्परिक संबंध स्थापित करना। पारस्परिक का होता है आपस में। यहां मैं बात कर रहा हूं कम्युनिकेशन दो पक्षों के बीच में होगा। मैंने पहले बताया ए और बी आपको समझाया था। यहां मैं इसको टीचर ले लेता हूं, कोई जरूरी नहीं टीचर के बीच में, माँ और बेटे के बीच में भी हो सकता है, भाई भाई के बीच में भी हो सकता है, किसी के बीच में हो, यानी दो व्यक्ति होंगे। तो यहां मैं एज ए स्टूडेंट ले लेता हूं एग्जाम्पल के तौर पे। तो यहाँ यहाँ कम्युनिकेशन हो रहा है। तो देखिए जब इन दोनों के बीच में एक दूसरे की फीलिंग्स को ये जानेंगे, एक दूसरे के विचारों को जानेंगे, एक दूसरे के भावों को जानेंगे, तो रिलेशन मजबूत बनेगा या रिलेशन कमजोर होगा? बेहतर ढंग से रिलेशन बनेगा। तो कम्युनिकेशन क्या करता है, दो व्यक्तियों के बीच में संबंध को अच्छा बनाता है, आपसी संबंधों को बॉन्डिंग बनाता है, उनकी उनका संबंध बहुत मजबूत बन जाता है। तो ये उद्देश्य होता है। फिर होता है कौशलों का विकास करना। कौशल का अर्थ होता है बेटा स्किल। स्किल स्किल क्या है? किसी भी कार्य को करने का एक तरीका होता है, उस उस कार्य को उस तरीके से करते हैं तो कार्य सही ढंग से कम ऊर्जा के साथ संपादित हो जाता है, पूरा हो जाता है वो कार्य। अगर आपको खेत में काम करना आता है, वो मेथड पता है, वो तरीका मालूम है कि खेत में काम कैसे किया जाता है, तब तो आप कम समय में कम ऊर्जा लगाकर सही ढंग से उस काम को कर देंगे। और कोई ऐसा बच्चा जो शहर में पढ़ता है, उसके माता पिता किसान है, लेकिन वो कभी खेत में नहीं गया, एक दिन चला गया, अब वो एक दो घंटे तक तो ये सोचता रहता है इस काम को कैसे करूं, किस प्रकार, क्योंकि उसमें वो स्किल नहीं है, उसमें वो नॉलेज नहीं है। तो स्किल एक प्रकार से हमारी क्या करता है, परफॉर्मेंस को सुधारता है, हमारे काम करने के तरीके को सुधारता है। तो संप्रेषण के द्वारा हम क्या करते हैं, विभिन्न कौशलों का विकास भी करते हैं। तो वहां वापस आते हैं साथियों, संप्रेषण के उद्देश्य क्या हो गए? अधिगम को अर्थपूर्ण बनाना, अभिप्रेरित करना, पारस्परिक संबंधों को स्थापित करना और कौशलों का विकास करना। आगे बढ़ते हैं साथियों, संप्रेषण में बाधा। बाधा से तात्पर्य है रुकावट, या इसे ही कहते हैं संप्रेषण में कठिनाई। भाई क्या क्या कठिनाई है, क्या क्या रुकावटें हैं। कम्युनिकेशन क्या था, संप्रेषण क्या था, विचारों का आदान प्रदान। तो आपको पता लग गया होगा क्या क्या कठिनाइयां हो सकती हैं, आसानी से समझ में आएंगे। भाषा, भाई मैंने कहा था कि कम्युनिकेशन करने के लिए भाषा की बहुत ज्यादा जरूरत हो। ध्यान रखना, एक ही कम्युनिकेशन ऐसा है जब हम इशारों में बातचीत करते हैं, जब हम अपनी भाव भंगिमाओं से, कई बार बच्चे को डांटना होता है तो बच्चा शरारत कर रहा है और घर पे गेस्ट आए हुए हैं, उन गेस्ट के सामने हम बच्चे को धमका नहीं सकते हैं, तो हम बच्चे की तरफ बस केवल आंखें निकाल देते हैं।
बच्चा समझ जाता है कि पापा ये कह रहे हैं चुप हो जा, बदमाशियां मत कर। तो हमने अपने विचार वहां तक भेज दिए। तो केवल हम संकेत के माध्यम से जब कम्युनिकेशन करते हैं तब तब भाषा की जरूरत नहीं पड़ती है। वैसे संकेत भी भाषा का अंतर्गत ही माने जाते हैं, परंतु अगर हम शाब्दिक वर्बल रूप में देखें, चाहे वो रिटर्न फॉर्म में हो चाहे मौखिक रूप में हो, उसमें कोई ना कोई शब्द जरूर होंगे, तो भाषा जरूर होगी। तो भाषा कैसी होनी चाहिए? भाषा ऐसी होनी चाहिए जो संदेश भेजने वाला है और संदेश प्राप्त करने वाला है, दोनों की कॉमन भाषा होनी चाहिए। उसी भाषा में संदेश भेजना चाहिए जिस भाषा को संदेश प्राप्त करता जानता है। और भाषा सहज होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए। अगर ये भाषा, मान लीजिए भाषा ऐसी है, भाषा संबंधी मेरे सामने दूसरी लैंग्वेज को जानने वाले स्टूडेंट्स हैं और मैं हिंदी में पढ़ाता हूं और वो हिंदी को नहीं जानते हैं, तो अब कम्युनिकेशन नहीं होगा। भाषा क्या बन गई? कम्युनिकेशन में रुकावट बन गई, मैं अपनी विचारों को उन तक नहीं भेज पाऊंगा। यानी भाषा को मैं बहुत ज्यादा कठिन बना देता हूं। चलो हिंदी को वो लोग जानते भी हैं, लेकिन मैं हिंदी को जो सहज रूप में हिंदी बोली जाती है वो बोलने की बजाय मैं परिष्कृत हिंदी का प्रयोग करता हूं। जिस परिष्कृत हिंदी को वो जानते नहीं है, तब भी क्या है, कम्युनिकेशन में दिक्कत आएगी, कठिनाई आएगी। तो भाषा की अस्पष्टता, यहां कह सकते हैं भाषा की अस्पष्टता, अस्पष्टता या यूं कहें भाषा की अनभिज्ञता, भाषा की अनभिज्ञता, भाषा की अनभिज्ञता। तो देखिए यह कैसे कहते हैं, भाषा की अनभिज्ञता। ये क्या हो जाता है सब, भाषा की अनभिज्ञता, कोई बात नहीं, अनभिज्ञता, भाषा की अनभिज्ञता। अब दूसरा आता है तकनीकी व स्थानीय शब्दावली। अगर मान लीजिए मैं बहुत ज्यादा स्थानीय शब्दावली का प्रयोग करता हूं, तकनीकी शब्दावलियों का इस्तेमाल नहीं करता हूं, तब भी दिक्कत आएगी। हो सकता है कि मेरी स्थानीय लैंग्वेज, हिंदी में भी मेरी स्थानीय जो लैंग्वेज है वो अलग है और दूसरे क्षेत्र में रहने वाले लोगों की हिंदी की भी स्थानीय लैंग्वेज में थोड़ा अंतर होता है। अगर मैं कम्युनिकेशन में मेरी स्थानीय लैंग्वेज शब्दावली का ज़्यादा प्रयोग करूंगा तो दिक्कत क्या आएगी कि वो लोग नहीं समझ पाएंगे। तो हमें उस सब्जेक्ट की जो टेक्निकल टेक्निकल जो है शब्दावली है, तकनीकी जो शब्दावली है, अगर उसका प्रयोग किया जाना चाहिए। या मान लीजिए जो संदेश प्राप्त करता है वो बहुत अच्छी हिंदी नहीं जानता है, तब हमें उसकी लोकल लैंग्वेज में जो शब्दावली है उसका प्रयोग करना चाहिए। तो अगर ऐसा है तब तो ठीक है कम्युनिकेशन, और ऐसा नहीं है तो ये संप्रेषण में क्या आ जाएगी, बाधा आ जाएगी। अब आ जाते हैं व्याख्या एवं बोध की समस्या।
कई बार क्या होता है कि जो जो संदेशकर्ता जो भेज रहा है संदेश को, और जब वह प्राप्तकर्ता के पास आता है तो प्राप्त करने वाला उसकी व्याख्या कैसे करता है। हो सकता है वो अपने तरीके से उसकी व्याख्या कर ले, बल्कि भेजने वाला कुछ और भेजना चाह रहा था लेकिन इसने अपने तरीके से उसकी व्याख्या कर ली। तो इस वजह से भी व्याख्या भी कई बार क्या होती है, कम्युनिकेशन में बाधा का कार्य करती है। यानी बोध की समस्या वही बात है कि भेजने वाला भेज किसी और रूप में रहा था और समझने वाला जिसके पास प्राप्त हुआ है वो कुछ और रूप में समझ गया, तो ये कम्युनिकेशन की क्या रहेगी, बाधा रहेगी। इच्छा का अभाव, इच्छा का अभाव क्या कहलाएगा कि जब मैं कुछ पढ़ा रहा हूं तो बच्चों तक कुछ चीज भेजना चाह रहा हूं और बच्चे उसको सीखने के लिए तैयार ही नहीं है, मेरे से संवाद करने के लिए, मेरे से बातचीत करने के लिए, मेरे से कम्युनिकेशन करने के लिए तैयार ही नहीं है, तो उस अगर इच्छा का अभाव है तो कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा, ये रुकावट का काम करेगा। इसी प्रकार माध्यम की समस्या, यानी कि कम्युनिकेशन करने के लिए क्या किसी न किसी टूल की, किसी न किसी माध्यम की हमें जरूरत पड़ेगी। जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा था, मैं ले रहा हूं आपसे यूट्यूब की हेल्प ले रहा हूं, मैं अपनी जो बातचीत कह रहा हूं वो आपके यूट्यूब के द्वारा आपके पास पहुंच रही है। लेकिन मान लीजिए या इंटरनेट की समस्या आ जाए या इसमें ये जो स्मार्ट बोर्ड है इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो जो मैं आप तक भेजना चाह रहा हूं वो सही ढंग से नहीं भेज पाऊंगा। तो यहां पर कई बार क्या माध्यम भी एक अवरोध का कार्य करता है। तीसरा आता आकार एवं दूरी, संदेश का आकार कितना है। जो हम इंफॉर्मेशन, संदेश इंफॉर्मेशन आपके पास भेज रहे हैं उसका दायरा कितना बड़ा है। बहुत ज्यादा बड़ा दायरा होगा तो भी वो कम्युनिकेशन अच्छे से नहीं होगा, और बहुत सीमित होगा तो भी नहीं होगा। तो यानी कि वो दायरा संतुलित होना चाहिए। दूसरा है दूरी। जैसे मैं क्लासरूम की बात करूं कि क्लासरूम में मान लीजिए 20, 30, 50 बच्चे हैं तब तो ठीक है, 300 बच्चे हैं तो पीछे पीछे वाले बच्चे तक मेरी आवाज नहीं जा पाएगी, उससे मेरा सही ढंग से संवाद नहीं हो पाएगा। तो ये दूरी भी महत्वपूर्ण मैटर करता है। अगर बहुत ज्यादा दूरी हुई तो संप्रेषण में बाधा आएगी, बहुत ज्यादा बड़ा आकार होगा तो संप्रेषण में बाधा आएगी, अगर कोई माध्यम में दिक्कत हो तो संप्रेषण में रुकावट आएगी, अगर रिसीवर की इच्छा शक्ति का अभाव है, इच्छा का इच्छा नहीं है उसकी, तो संप्रेषण में बाधा आएगी, व्याख्या वो अलग ढंग से कर रहा है तो समस्या में बाधा आएगी, और तकनीकी और स्थानीय शब्दावलियां भी कई बार रुकावट डालती हैं इसमें, और भाषा की अस्पष्टता भी क्या करती है, कम्युनिकेशन में बाधा का कार्य करती है।
अब देखिए साथियों, इसमें से क्वेश्चंस बहुत पूछते हैं आपसे। संप्रेषण के प्रकार, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी संप्रेषण यानी संचार के प्रकार कौन कौन से हैं। संचार बोल दो जी, संप्रेषण बोल दो, बात ही। तो मुख्य रूप से देखिए साथियों, इसको कम्युनिकेशन की जब टाइप्स पढ़ोगे तो विद्वानों ने बहुत अलग अलग टाइप बताई हैं, कई किताबों में आपको अलग अलग दिखेगा, बहुत से टाइप बताए हैं, मैं क्लियर कह रहा हूं, लेकिन मैंने वो टाइप बनाने का प्रयास किए हैं जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से ज्यादा उपयोगी है, इन्हीं से बाहर नहीं जाएगा। तो हम पहले तो लेते हैं कि आधार क्या लिया। देखिए प्लीज आप इधर देखें समझें, संप्रेषण के दो प्रकार माने हमने मुख्य रूप से, और उसके आधार लिए। पहले तो आधार किस बेस पे हमने इसके टाइप बनाए, आधार लिए। तो आधार में हम पहला देखते हैं, पहला आधार लिया है संदेश का प्रवाह। हम संदेश किसके पास भेज रहे हैं, किसके पास भेज रहे हैं, उसके आधार पर संदेश किस ओर जा रहा है, या यूं कहा जाए जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो किनके बीच में हो रहा है। <coughs> सॉरी, तो उसमें देख रहे हैं अधोगामी, अधोगामी गमी नहीं, अधोगामी। अधोगामी में क्या होता है, ये तो संदेश भेजने वाला है और ये संदेश प्राप्त करने वाला है। ये बताओ प्राप्त करने वाला ऊपर है या भेजने वाला ऊपर है? भेजने वाला ऊपर है, यानी कि संदेश ऊपर से नीचे की ओर आएगा, अर्थात तो भेजने वाला है वो तो उच्च अधिकारी है, उच्च अधिकारी है भेजने वाला तो, और जो प्राप्त करता है वो निम्न स्तर का अधिकारी है, यानी उसके नीचे का स्तर का अधिकारी, निम्न स्तर अधिकारी। इस प्रकार से हम देख रहे हैं अधोगामी संप्रेषण, यानी संदेश का प्रवाह कैसे है, ऊपर से नीचे की ओर। उच्च अधिकारी नीचे के अधिकारी को, नीचे के कर्मचारी को आदेश देता है। <coughs> अब लेते दूसरा ऊर्ध्वगामी। ऊर्ध्वगामी का अर्थ होता है इसके ठीक विपरीत होता है। जैसे कि मैं आपको बताने का प्रयास करूं, यो समझ ले, यहां ले लेते हैं बीच में। ऊर्ध्वगामी क्या होगा, नीचे का अधि नीचे का जो कर्मचारी है ऊपर के अधिकारी से मार्गदर्शन प्राप्त करेगा। ध्यान रखना, आदेश नहीं दे, नीचे का कभी भी ऊपर वाले को आदेश नहीं दे सकता है, तो वो उससे क्या है, मार्गदर्शन प्राप्त करेगा कि सर ऐसा ऐसा मैटर है, इस सिचुएशन में मैं कौन सा कार्य करूं, आप मुझे मार्गदर्शित करें, आप मुझे निर्देशित करें, आप मुझे गाइड करें। तो निम्न संदेश कहां से शुरू हो रहा है, निम्न स्तर से, निम्न स्तर से ऊपर की ओर संदेश प्रवाहित हो रहा है, इसलिए इस कम्युनिकेशन को कहेंगे हम ऊर्ध्वगामी।
ऊर्ध्वगामी नीचे से ऊपर की ओर संदेश जाएगा, अधोगामी ऊपर से नीचे की ओर जाएगा। क्लियर बेटा? तीसरा होता है बेटा समतल, जिसको आप हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। समतल, समतल क्या होता है? ये दोनों बराबर के अधिकारी होते हैं, न छोटा न बड़ा। यूं मान लो एक पुलिस इंस्पेक्टर दूसरे पुलिस इंस्पेक्टर से कोई बातचीत पूछे तो दोनों बराबर है, इक्वल है, तो इक्वल है तो ये बेटा ये कम्युनिकेशन कहलाएगा समतल। जब बराबर के अधिकारियों में होता है तो समतल, समानांतर भी बोल सकते हो, हॉरिजॉन्टल भी बोल सकते हो। और जब बेटा नीचे से ऊपर वालों को होता है तो ये नीचे से ऊपर वाले दोनों है। अधोगामी में बस अंतर है कि ऊपर वाला नीचे वाले को संदेश भेजेगा और ऊर्ध्वगामी में नीचे से ऊपर वाले को। लेकिन है तो ये क्या है, बराबर के अधिकारी तो नहीं है ना, बराबर के तो केवल किसमें है, समतल में है। यहां भी एक बड़ा एक छोटा है, यहां भी एक बड़ा एक छोटा है। तो बेटे इन दोनों को हम जब बराबर के अधिकारी होते हैं, बराबर के लोगों के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है उसको बेटा कहते हैं हम अनौपचारिक, अनौपचारिक संप्रेषण। ये देख लो, अब ये समझ में आ जाए। इसी को, इन दोनों को हम क्या कह देंगे, अनौपचारिक, नहीं सॉरी औपचारिक, अनौपचारिक कहेंगे इसको, समतल वाले को। समतल वाले को क्या कहेंगे, अनौपचारिक। जैसे एक दोस्त दूसरे दोस्त से कुछ पूछ रहा है तो वो अनौपचारिक, उनके बीच में जो रिलेशनशिप है वो कैसी है, फॉर्मेलिटी की नहीं है, अनफॉर्मेलिटी की, इसलिए वो बहुत ज्यादा। अब जब मान लीजिए मैं मेरे प्रिंसिपल से कोई बातचीत पूछूं तो मैं ये नहीं कहूंगा अरे यार प्रिंसिपल ये बताना क्या है, ये कहूंगा साहब एक चीज पूछनी थी आपसे मुझे, क्योंकि मेरा और उसका रिलेशन क्या है, हायर की, वो मेरे उच्च अधिकारी है, मैं उनसे नीचे नीचे का हूं, तो मैं उनसे बड़े अदब से पूछूंगा। लेकिन वही बात मेरे किसी दोस्त से पूछनी है तो मैं कहूंगा अरे तू क्या कर रहा है यार ये बताना, ये अंतर है बेटा। तो ये तो अनौपचारिक हो जाएगा जब बराबर वाले बीच में होता है, और उच्च और निम्न के बीच में होता है तो वो क्या हो जाएगा, औपचारिक। तो बेटा अधोगामी भी औपचारिक है और ऊर्ध्वगामी भी क्या है, औपचारिक। अब मेरे हिसाब से मैं आप समझ गए औपचारिक संप्रेषण क्या है और अनौपचारिक संप्रेषण क्या है। हो सकता है आपसे क्वेश्चन इनमें नहीं पूछे, अधोगामी ऊर्ध्वगामी समतल में, और डायरेक्ट दे दे कि औपचारिक संप्रेषण होता है तो आपके दिमाग में उच्च और निम्न अधिकारियों के बीच, और ये दोनों औपचारिक के उदाहरण है, अधोगामी भी और ऊर्ध्वगामी भी। और बेटा समतल क्या है, अनौपचारिक का। क्लियर। अब दूसरा आधार लेके आ रहे हैं बेटा माध्यम, माध्यम के आधार पर। तो देखिए संदेश प्रवाह के आधार पर तीन हो गए, अधोगामी, ऊर्ध्वगामी और समतल।
ये किसके आधार पे हुए? संदेश प्रवाह के आधार पर। दूसरा आधार ले रहे हैं अपन, आधार के माध्यम के आधार पर, माध्यम के आधार पर। माध्यम यानी किस, जब अपना संदेश दूसरे तक भेजना है तो उसमें किन्हीं न किन्हीं साधनों की जरूरत पड़ती है, उन साधनों को हम क्या कहते हैं? माध्यम। यहां मैंने कहा यूट्यूब हो गया, ये आपका बोर्ड हो गया, ये मेरा मार्कर हो गया, सारे माध्यम हो गए बेटा। तो इन माध्यम के आधार पर हम देखते हैं कि शाब्दिक होता है या अशाब्दिक होता है, यानी सीधे यह कही जाए कि उसमें मैटर कैसे भेजा है, हमने शब्दों के रूप में भेजा है, लिखकर भेजा है। अब देखिए शाब्दिक दो, शाब्दिक के दो रूप है। शाब्दिक केवल बोली नहीं होती है, हम शब्दों को बोल भी सकते हैं, हम शब्दों को लिख भी सकते हैं। तो शाब्दिक भी दो प्रकार का होता है, लिखित संप्रेषण, अलिखित संप्रेषण। जब पहले लड़की कोई भी हमारे टाइम में खासतौर से क्लासरूम में टीचर्स कई बार बैग चेक करते थे रैंडमली दस पंद्रह दिन में, और लड़के लड़कियों की कोई लेटर तो नहीं मिल गया है, तो वो लिखित भी इंफॉर्मेशन होता था, सूचनाएं होते थे। फिर कई बार क्या होता है, आजकल ये ज्यादा होता है क्योंकि सबके हाथ में मोबाइल डिवाइस हो गया है, तो फोन नंबर मांगते हैं और फोन कर लेते हैं। तो आज कम्युनिकेशन का तरीका है वर्बल यानी मौखिक रूप में, लेकिन ये मौखिक और लिखित दोनों ही कैसे हैं? शाब्दिक हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि शाब्दिक के दो फॉर्म है, लिखित और मौखिक। अब आ जाते हैं अशाब्दिक, जिसमें शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, तो वही भाव भंगिमाएं आ जाएंगे, संकेत आ जाएंगे। तो बेटा मुख्य रूप से अब आपसे चाहिए पूछा अशाब्दिक सम, एक, एक बालक कक्षा में किसी बच्चे को इशारा करता है तो वह किस प्रकार का संप्रेषण है? सांकेतिक। या तो ऑप्शन मिलेगा सांकेतिक, ये ऑप्शन में नहीं होगा तो क्या मिलेगा? ऐसा। अगर आ जाए एक बालक अपने मित्र से फोन पर बातचीत कर रहा है तो वह किस प्रकार का संप्रेषण है, तो या तो उसमें मौखिक शब्द आएगा बेटा, और ये नहीं होगा तो फिर ये सब। एक बच्चा अपने पिता को, उसके पिता बहुत दूर है, नौकरी पर है, और वह अपने पिता को एक चिट्ठी लिखता है तो वह किस प्रकार का संप्रेषण है? या तो बेटा लिखित शब्द होगा, लिखित नहीं, हाँ ये दोनों है तब भी आपको क्या करना है, लिखित ध्यान रखना, ये दोनों है तब भी आपको लिखित करना है। पर मान लीजिए ऑप्शन में नहीं है तब आप क्या करोगे, शाब्दिक। और मान लीजिए लिखित भी नहीं हो और शाब्दिक भी नहीं हो, एक बालक अपने पिता को लेटर लिखता है तो पिता पुत्र में संबंध कैसा हो जाएगा, औपचारिक हो जाएगा बेटा, उच्च और निम्न का हो गया तो क्या हो जाएगा, औपचारिक। वो चीजें भी समझे आप, समझ में आ गया बेटा। तो ये था आपका बेटा संप्रेषण के प्रकार। अब आगे बढ़ते हैं। अब सबसे अभी थोड़ी देर पहले मैं कहा संप्रेषण के माध्यम, इन्हें कहा जाता है संप्रेषण के साधन।
भाई किसी किसी टूल्स की, इंस्ट्रूमेंट की जरूरत पड़ती है, हम अपनी बातचीत आप तक पहुंचा रहे हैं तो किसी न किसी इंस्ट्रूमेंट या तो इसको बेटा मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं, तीन प्रकारों में बांटते हैं संप्रेषण के साधनों को। और बेटा इसे ही कह दिया जाता है शिक्षण अधिगम सहायक सामग्री। जब आप टीचिंग में पढ़ेंगे तो इसे ही कहा जाता है शिक्षण सहायक, शिक्षण अधिगम सहायक सामग्री, जिसको टीएलएम बोलते हैं। तो वही बात है। तो हम संप्रेषण के साधनों को बेटा मुख्य रूप से तीन रूपों में बांटते हैं। कुछ तो ऐसे हैं जिनको सुना जाता है, भाई मैं कुछ आप तक भेजूं और केवल वॉइस कॉल करूं आपको, तो आप उसको क्या करोगे, सुनोगे। तो कहने मतलब कि मैं मेरा संदेश किस रूप में भेज रहा हूं, इस रूप में भेज रहा हूं कि प्राप्त करने वाला उसे सुनेगा। तो इन्हें हम कहेंगे सर्वे साधन। कुछ ऐसे साधन होंगे जिसको देखा जाएगा तो उसे कहा जाएगा दृश्य साधन, कम्युनिकेशन के दृश्य माध्यम, माध्यम बोल दो जी साधन बोल दो। और तीसरा होता है दृश्य सर्वे, यानी जो संदेश प्राप्त करता उसे सुनेगा भी और उसे देखेगा भी। जैसे मेरी अब क्लास है वो किस कैटेगरी में आ जाएगी, इस कैटेगरी में आ जाएगी। जो भी बच्चा यूट्यूब पे इसे देखेगा भी और सुनेगा भी, इसलिए ये क्या हो जाएगा, दृश्य सर्वे में आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए इंफॉर्मेशन को हम भेजने के तीन तरीके हैं, या तो हम उसे वॉइस के रूप में भेजें, व्यक्ति को सुनेगा, या हम उसे पिक्चर के रूप में भेजें, या उसे पिक्चर एंड वॉइस के रूप में भेजें। तो देखिए आपसे प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे उनको समझो। पहले प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, सीधा दे दिया जाए आदेश, आदेश किस प्रकार का संचार का साधन है, और ऑप्शन में श्रव्य, दृश्य, दृश्य श्रव्य। तो आपको ये समझना है। देखिए यहां आते हैं श्रव्य में कौन सी सभा, जब हम कोई असेंबली सभा इकट्ठे हो जाते हैं वहां पर बातचीत की जाती है और उसमें मान ले सरपंच साहब या कोई व्यक्ति उस बात को बोलता है, बाकी के लोग क्या करते हैं, सुनते हैं। तो बेटा इसे सुनना ही क्या, अब ये मैं कहना है सर सरपंच साहब को देख भी तो रहे, माध्यम वहां पर क्या है, सीधी सभा हो रही है तो सभा में सीधा सुना जाता है, तो ये श्रव्य होगा। सम्मेलन, कोई सम्मेलन होगा तो वही, संगोष्ठी, ये सब सभा के ही रूप है बेटा। साक्षात्कार, इंटरव्यू, इंटरव्यू भी आमने सामने होता है। मैं आपके बारे में पूछूं बेटा कहां से हो, अच्छा क्या क्या पढ़ रहे हो, आगे आपका क्या उद्देश्य है, क्या बनना चाहते हो, तो जो इंटरव्यू हो रहा है वो भी क्या है, सुनने के ही हो रहा है। इसी प्रकार व्यक्तिगत परामर्श, बेटा ये व्यक्तिगत परामर्श एक ही है, व्यक्तिगत परामर्श, व्यक्तिगत परामर्श, व्यक्तिगत परामर्श में अब देखिए व्यक्तिगत परामर्श में हम क्या देखते हैं कि पर्सनल काउंसलिंग करते हैं अपन। जैसे मुझे कोई मार्गदर्शन की जरूरत है कभी, तो मैं क्या करूंगा, मेरे पापा के पास जाऊंगा या दादाजी के पास जाऊंगा और कहूंगा मेरे को अब ये ये प्रॉब्लम, आप बताओ क्या करूं, तो वो मेरे को पर्सनल रूप से गाइड कर रहे हैं। तो ये कहते हैं, ये भी क्या किस में आएगी बेटा, सर्वे में आएगी। मुलाकात, हम किसी से मुलाकात करते हैं, बातचीत करते हैं, ये भी सर्वे में आएगी। टेलीफोन है बेटा, या टेलीफोन या मोबाइल, वो भी किस में आ जाएगा बेटा, सर्वे में आ जाएगा। टेप रिकॉर्ड है, वो भी किस में, सर्वे में आ जाएगा। रेडियो है, वो भी सर्वे में आ जाएगा। इसी पर ग्रामोफोन बेटा, पहले ग्रामोफोन होता था, उसके द्वारा संदेश भेजा जाता था, कुछ समय बाद में उसे सुना जाता था। ये इंस्ट्रूमेंट आपको नाम याद रखने हैं, ग्रामोफोन, रेडियो, टेप, टेलीफोन, मुलाकात, व्यक्तिगत परामर्श, साक्षात्कार, संगोष्ठी, सम्मेलन, सभा, ये सब किस में आएंगे बेटा, सर्वे माध्यम में आएंगे। माध्यम बोल दो चाहे साधन बोल दो। अब आते हैं बेटा, माध्यम ले रहे हैं हम दृश्य, विजुअल, जिसको देखा जाता है, सूचना को देखना व पढ़ना। अगर सूचना भेजी जाए, ध्यान रखना लिखित फॉर्मेट में भेजी जाएगी तो जिसको प्राप्त होगी उसको देखेगा, देखने में आ रहा है तो इसका मतलब उसको देख रहा है। लिखित फॉर्म में जो आगे सूचना आएगी। परिपत्र, परिपत्र भी बेटा एक प्रकार से लिखा हुआ ही होता है, आदेश भी बेटा लिखा हुआ ही होता है, ठीक है ना। अब बेटा आ गया पुस्तक, जो अपनी बुक है अपन उसको देखते हैं। प्रतिवेदन, रिपोर्ट, रिपोर्ट होती है वो भी लिखित में होती बेटा। स्लाइड्स, जैसे कि आपको ये पढ़ाने के लिए क्या है, एक प्रकार की स्लाइड है, स्लाइड को भी आप क्या कर रहे हो, देख पा रहे हो। होर्डिंग्स, होर्डिंग्स होता है, होल्डिंग्स नहीं हो, होर्डिंग्स, होर्डिंग्स यानी जहां पर पोस्टर मान लो एक प्रकार से पोस्टर, या होर्डिंग्स यानी पोस्टर बेटा, पोस्टर। इसी प्रकार मूर्ति, जो स्टेच्यू होते हैं उनको भी हम देखते हैं। प्रतीक चिन्ह, हिंदी में भी ध्यान रखना चिन्ह से लिखा जाएगा, प्रतीक चिन्ह, ठीक है ना। समाचार पत्र, ग्लोब, या मान लीजिए ग्लोब होता है अपन, जो पृथ्वी की आकृति होती है ग्लोब को देख। रेखा चित्र, मान लीजिए कोई अपन डायग्राम बना रखा है, तो ये ये सारे क्या है, दृश्य हैं। रेखा चित्र को देखकर हम कुछ चीजें समझते हैं, ग्लोब को देखकर हम कुछ चीजें समझते हैं, समाचार पत्र को समझते हैं, प्रतीक चिन्हों को देखकर, जैसे कि अभी अगर अशोक स्तंभ देख दिया, दिखा दिया जाए, तुरंत कहोगे सर ये तो राष्ट्रीय चिन्ह है, ठीक है ना। तो संगे अगर एक ती, एक कपड़े पे तीन रंग कर दिए जाए बीच चक्कर, आप कहोगे तिरंगा है हमारा। तो ये क्या है, उसके द्वारा, इनके द्वारा भी चीजों को समझाया जाता है, तो ये है विजुअल। अब आता है बेटा विजुअल एवं जो सुनकर और देखकर दोनों होंगे।
तो देखिए टेलीविजन होगा, टेलीविजन पे कोई भी नाटक आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, तो हम उसे सुनते भी हैं और देखते भी हैं। नाटक है, मान लिया हम थिएटर में गए, जहां पर टीवी की बात नहीं कर रहा हूं, जहां पर नाटक किए जाते हैं, उसको हमने देखा तो हम उसको क्या कर रहे हैं, सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, तो नाटक किसमें आ जाएगा। सामूहिक अभिनय, यानी ग्रुप में जब एक्टिंग करते हैं लोग, तो सामूहिक अभिनय भी किसमें आ जाएगा, दृश्य श्रव्य में आ जाएगा। चलचित्र, चलचित्र का अर्थ ही होता है मूवी बेटा, फिल्म बोल दो इसको, चलचित्र बोल दो, फिल्म बोल दो, मूवी बोल दो। इसी प्रकार से बेटा कठपुतली, कठपुतली भी आप समझे, जहां कठपुतली होती है वहां पर कोई ना कोई आवाज भी निकलती रहती है और वो लकड़ी की चीजें उधर है, तो ये आप सारी किस्में दृश्य श्रव्य में। तो संप्रेषण के तीन माध्यम है, दृश्य माध्यम, श्रव्य माध्यम, दृश्य माध्यम, दृश्य एवं श्रव्य माध्यम। और इनके कौन कौन से एग्जाम्पल हैं वो आपको इसमें दिखा दिए गए। अब देखते हैं, उम्मीद करते हैं कि कम्युनिकेशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ये वार्तालाप सफल रहा होगा और आपकी प्रतिपुष्टि, क्योंकि दो तीन स्टूडेंट मेरे सामने बैठे हैं, उनकी प्रतिपुष्टि आ रही है, तो यानी कम्युनिकेशन सफल रहा। धन्यवाद।